इंदर हम लैट के साथ साथ inverter के connection करने वाले हैं phase के निए हम लाल वाला wire यूज करेंगे इसके लिए हम जितनी भी switch हैं इन सबी switch को तीन switch को आपस में connect कर देंगे इन तीन switch को तीन socket को लैट से operate कराएंगे उसके लिए सभी सुचों को तीन सुचों को आपस में connect करके इसको बाहर निकाल देंगे यह हमारा phase हो गया light का और neutral जैसा कि आप देखते हैं सभी में common होता है इसके लिए इसके connection बाद में करेंगे सबसे पहले इन सुचों को socket में connect करेंगे इस socket को connect कर दिया स्विच से ऐसी ही स्विच से socket को connect कर दिया यह हमारे light से connection हो गए अब हम neutral के नहीं black wire यूज़ करेंगे इसके लिए जितनी भी socket है उन सभी socket हो neutral common रहता है उसको हम common कर देंगे यहां से connection उठाएंगे इस वाले socket से ऐसे ही सभी socket आपस में connect हो जाँगे और इसको हम बाहर निकाल देंगे यह हमारे neutral हो गया अब हमारा cable inverter के ही connection बचे और inverter के connection के लिए हम yellow वाला wire यूज़ करेंगे कौन नहीं जानता है inverter के पीचे से एक output वाला wire निकलता है जो कि phase होता है उसको हम सभी स्विचों में दो स्विचों उनको आपस में connect कर देंगे और इन स्विचों से एक एक socket connect कर देंगे यह और यह हमारे board के connection complete हो गए तो दोस्तो वीडियो कैसी लगी वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइम करें थैंक्स पॉर वाचिंग